हेलो फ्रेंड्स बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज की वीडियो में हम इस तरह के डोर्मेट को बनाना सीखेंगे इसे हार्ट सेप डोर्मेट भी बोल सकते हैं तो आइए इसको बनाना सीखते हैं इसको बनाना सीखते हैं इसे आप इस तरह की साड़ी की बट्टि से बना सकते हैं चुन्निकी हो या किसी भी पुराने कपड़े की यूज़ कर सकते हैं और अगर आप इसे थाल-भॉस की टरह बनाना चाहे तो अन से भी बना सकते हैं ठीके अब मैं बताती हूँ कि आपको इसके लिए كतने इसके रहे लेने हैं तो इसके लिए 2 के pair में फंदे डालिए जैसे 2 इदर तो 2 इदर 4 हो गए यानि कि 4 के pair में हो जाएंगे फंदे 4 के multiple में तो इसमें मैं 20 फंदे ले लेती हूँ इस डिजाइन को सिखाने के लिए आप चाहें तो इससे बड़ा सेम इसी तरह से बनाएंगी तो इजिली बन जाएगा दिखिए फंदे लेने का एक और तरीका मैं आपको बता रही हूँ इधर से ऐसे करके और इस वाले धागे को यू करके फिर इसको इसी में डालके ऐसे करने से भी फंदे बन जाते हैं तो आप इसमें दोनों हाथों का यूज करके इस तरह से फंदे बना सकते हैं ये भी अच्छे वाले फंदे होते हैं आप चाहें तो इससे भी यू डालके और इधर से कर सकते हैं आपका हाथ राइट हैंड हो जो चलता है। उसके according आप इस में इस तरह से फंदी बना लेंगी। तो इस तरह से में इसमें 20 संदी ले लेती हूँ। आप अपने भी स्थे बनार। बड़ा बना रहें तो ज्यादा संदी ले लेजिए। चार चार के बियर में जैसे चार के टेबल में जो आता है ना जैसे np 4, 4 तुनेयत इस तरह से आप लेते जाएए इसको ऐसे खीषा कि अधे तो मैं यह 20 फंदे लेती हूं देखिए यहаров definitives है लिए अब यह पहली लाइन है यहां से यह वाली जैसे इस वाली में देखिए यहां से हमने इसके फंदे लिए अब हमें क्या करना एक किनारे से इसका एक एक फंदा बढ़ाना है और इधर वाले किनारे से दो-दो फंदे बिनावने छोड़ने हैं तो वह चीज अब हम इसमे सीखेंगे देखो यह इसका बाहर का किनारा हो गया यह वाला है ना तो इधर की साइड हम फंदा बढ़ाएंगे अब स्टार्टिंग से भड़ाना हमें पहली ही सलाई से तो जैसे यह 20 हैं तो यहां पर 21 वंदी हो जाएंगे इसी सलाई में आप फंद कई तरह से बढ़ा सकते हैं वैसे जब भी किनारी पर यह बहारी किनारा ना तो इदर बढ़ाते हैं तो फिर हम सबसे इजी इस तरह से फंदे को बढ़ा लेते हैं सलाई के ऊपर धागे को ऐसे लपेटा और इसको पहले वाले फंदे को बना दिया अब यहां पर देखो जब हम इसे बुनेंगे तो दो फंदे होजाएंगे यानि एक यह बढ़ा हुआ फंदा आ गया तो इस तरह से बढ़ा लेते हैं और जो आगे के फंदे हैं उसे हम उल्टा-उल्टा इसे साधा बुनेंगे देखें यहाँ पर साड़ी का थोड़ा सा किनारा निकला हुआ इसे अंदर लॉक कर लेंगे और यह बीच के फंदे जो भी है वो बु अब हम एक फंदा बढ़ाने के बाद देखो आगे के फंदे बुनते हुए जाएंगे और यह लास्ट वाले बस दो फंदे नहीं बुनेंगे यहां तक बना लेंगे ऐसे ही अगर आपने जादा फंदे लिए हैं तो उसमें भी बीच के सभी फंदे बना लीजिए लास्ट म यह वाला डिजाइन आप किसी भी डूर मेट में दो कलर में भी डाल सकते हैं किनारे पर भी कई मेरे और भी वीडियो हैं जिसमें मैंने यह दिल वाली सेथ का डिजाइन डाला हुआ है तो उसमें अगर नहीं समझना आया हो तो आप इसमें देख लीजिए यह देखें यह दो फंदे नहीं बनाएं ऐसे करके हमने ये पहली लाइन को बना लिया अब जब इधर आएंगे ये दूसरी तरफ है इधर से ये वाले फंदे और ये बढ़ा हुआ भी इधर से पूरा फंदा यहां तक बनाएंगे ये वाले दो नहीं बनाएंगे तो दूसरी साइड से इस को ऐसे पूरा करना है कि अच्छ इसमें सभी फंदों को बना लिया तो इस तरह से दोनों तरफ से इसकी एक लाइन बन गई अब हमें फिर से इधर की साइड आना है और यहां से फिर से देखिए फंदा हमें एकी साइड में बढ़ाना है इधर से जब बनेंगे तब फंदा नहीं बढ़ाया जब इधर से सुरू करेंगे तब ही बढ़ाना है ठीक है तो अब हम थिर से यहां पर आ गए हैं अब दूसरी लाइन बनाएंगे तब फिर फंदा यहां पर बढ़ाएंगे तो इसी तरह से बढ़ाना है दो फंदे हो गई है अब एक-एक फंदा हर एक से लाइं में देखिए स्टार्ट उतिये तब बढ़ता हुआ जाएगा अब यह दूसरी से लाई है तो इसमें भी दो फंदे यह वाले छोड़ देंगे यहीं तक बनाएंगे यहां तक ठीक है इस वाले फंदे तक बनाएंगे और यह पीछे के फंदे छोड़ते जाएंगे अब इसको दूसरी साइड ले जाएंगे यह देखिए इसकी दूसरी लाइन एक साइड से बन गई अब इदर से भी इसको यहां से लेकर यहां तक पूरा बना लेंगे अब जाएंगे इदर से भी बना लिया अब हमें फिर से ऐसे ही करना है एक फंदा यहां पर बढ़ाना है और इस वाले यह चार फंदे छोटे अब इसके बाद दो और छोड़ने हैं तो तीसरी लाइन बना लेंगे तीसरी लाइन बनाएंगे इसके दो फंदे और छोड़ने तो ऐसे ही करते ह हुए हमें जैसे हमने 20 फंदे लिए हैं तो 10 फंदे तक हमें यह दो दो करके छोड़ने हैं ठीक है और इधर 10 फंदे छोड़ेंगे तो 2 4 6 8 10 यहां तक फंदे यह 10 फंदे छोट जाएंगे और यहां पर 5 फंदे बढ़ जाएंगे क्योंकि दोनों तरफ से बनाने पर एक बनाया है जैसे फंदे लिए होंगे उसी के अकॉर्डिंग यहां पर उतने फंदे चूटेंगे और उतने फंदे बढ़ेंगे जैसे अगर आपने 12 बारा रखे हैं 24 फंदे तो 12 फंदे इधर चूटेंगे और यहां पर 6 फंदे बढ़ेंगे यानि जो भी आपने फंदे ल पढ़ा लिए तो यहां से लेकर यहां तक इस नौक तक आदी इसकी कली बन जाएगी ठीक है तो यहां तक बना लेते हैं इसको ऐसे ही बनाते हुए भुनते हुए ठीक है उसके बाद आगे यह वाला स्टेप करेंगे पहले हम इसको दस फंदे छोड़ने तक बना लेते हैं तो यह देखिए हमने यहां से पांच फंदे बढ़ा लिए और यह दो चाड़ छे आठ और यह दस देखिए यहां तक छूटे हुए देख रहे हैं यह दस फंदे छोड़ लिए अब क्या करना हमें जैसे ही यह आदे फंदे हो जाएं उसके बाद अब हमारे आदे दस फंदे बचे हुए हैं और यह पांस बड़े हुए बचे हुए हैं इनमें हम यहां से यह वाली कटिंग डालेंगे यानि अब एक एक साथ ले लिजिए दो फंदों को एक साथ बुन दीजिए तो यह अब एक फंदा कम हो गया इस तरह से आपको यहां स्टार्टिंग में एक फंदा कम करना है स्रिफ एक ही फंदे को कम करेंगे और आगे जैसे बुन रहे थे वैसे ही बुनते हुए आगे चलेंगे यहां तक यह दस छूटे हुए हैं अब यह दो और छोड़ देंगे यानि ग्यारा बारा अब इसी तरह से दो दो फंदे यह वाले अब छूटते रहेंगे इधर से और यहां से एक एक फंदा कम होता रहेगा तो यह जो पांच फंदे यहां से बढ़कर आए हैं वह पांच फंदे यहां से पांच सलाईयों में कम हो जाएंगे ठीक है और इधर यह दो दो करके पूरे यहां तक छोट जाएंगे दस फंदे और इधर की साइड से आपको इन्हें सब फंदों को बना लेना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और यह जो बड़े हुए फंदे हैं अब आपको इसी तरह से फिर से यही सलाईय रिपीट करने है यहां पर इधर की साइड से आने पर ही एक फंदे को कम करना है दो का एक करते हुए फिर बाकी के फंदों को बनाना है देखिए यह चूटा हुआ यहां पर इस तरह का गयप आएगा तो पता चल जाएगा अब यह दो फंदे छोड़ने हैं फिर इधर आजाएंगे इधर से यह वाले फंदे बना लेंगे फिर से यहां पर दो फंदे का एक फंदा करेंगे आगे के फंदे बनाएंगे यह दो फंदे छोड़ देंगे और आजाएंगे दर यह दो फंदे गले आएंगे में यह देखिए तीन फंदे ऐसे रह गए हैं इजर आएंगे इजर सेने बना लेंगे अब यहां जाएंगे अब यह देखिए यह आप तीन फंदे तो इन में से एक घटाएंगे तो यह दो फंदे आप रह गए यानि आप देखो दो यह 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 यानि जितने फंदे लिये थी लास्ट में उतने ही फंदे रह गए तो ऐसे ही जब आपके रह जाएं और वाकी सब फंदे बड़े हुए घट गए हैं तो फिर अब आपको यह यहां से लेके यह जो छूटे हुए फंदे हैं दो दो करके उनको पूरा यहां तक इस सलाई में लास्ट वाली में बना लेना है तो देखिए एक फंदा तो यह बनकर आगया घटाने पर फिर अएक यह बना लिया और इसके बाद यह भी बना लेंगे दोनों और आगे के भी ऐसे इसी में बुनते रहेंगे पूरे ही फंदे बनाने हैं तो अब यह आदी कली बनकर अभी तैयार हुई है जैसे कि इसमें आपको दिख रही होगे यहां तक बनी है लेकिन अब हमने इसके आगे यह वाली भी बनानी है जैसे इस वाले में हमने हमने यह दूनों कली एक ही कलर से बनाई है तो यह यहां से हांव लगता है ऐसी इसमें करण जैसे हमने यह एक कली बनाई है अब देखिए इधर से आएंगे तो हम यहां से पहले इसको यहां तक ले आएंगे गुन कर देखिए हम इधर उल्टी साइड है क्योंकि जब हम दूसरी कली बनाएंगे तो धागा इधर से ही हम चेंज करेंगे तो इधर से हमने यह बना लिया अभी हमें धागा नहीं चेंज करना क्योंकि हमें ऐसी ही एक और कली बनानी है तो अब यहां से फिर से हम एक एक फंदा यहां बढ़ाने लग जाएंगे और इधर से दो दो फंदे फिर से चोड़ने लग जाएंगे यानि कि जैसे हमने यह कली बनाई है वैसे ही सेम एक और यह वाले फंदे बनाती हुए जाएंगे और यह दो फंदे छोड़ेंगे तहें एसे ही आप इसको आगे वाली कली को बनाएंगे एसको बनाया तो फिर आपके पास दु कली बन जाएंगे है उसके बाद फिर एक हम इधर से और जब अधर बैक साइट से आएंगे लresh तब दो दो फंदे इधर से छोड़ते रहें तो दूसरी कली भी बन जाएगी उतना बना लेते फिर मैं आपको बैक साइड से इसका दूसरे कलर का धागा है वो जोड़ना बता दोंगे ठीक है पहले इसको कम्प्लीट कर लेते हैं यह देखे इसकी दो कली बना ली है और दो कली ब ही हम इसका जो दूसरा कलर है वो जोड़ लेंगे आप चाहें तो इसमें नौट लगाई है या फिर ऐसे ही रहने दीजें अधिक है इसको ऐसे करके अब यह जो सारे फंदे हैं दर से उधर तक वो इस कलर से बुनेंगे तो देखिए अब हमने यहां से लेकर यह उल्टी साइड से पूरे फंदों में यह कलर जोड़ लिया अब हम इसकी सीधी साइड में आ गए अब हमें फिर से इसकी एक कली और बनानी है और दूसरी भी बनानी है इस यह कलर से तो इस तरह से आपको यह कलर जोड़ना है उल् दूसरा कलर ये पूरी दोनों हो जाए कलिया फिर अगले कलर से ऐसे करके इसकी छे कली बना लेंगे और जब पूरी बन जाएगी तो इसे ऐसे राउंड सेप में रखके देख लीजिए पूरा सरकल बन रहा है फिर आप इसकी जो फंदे है ना सलाई पर उसको बंद कर देंग दो फंदे का एक फंदा करना है और फिर इस वाले फंदे को बापस इस सलाई में लेना है फिर दूसरा फंदा इसके साथ लेना है एक और और फिर इसको बनना है तो इस तरह से जितने भी फंदे हैं उन सब को यहां पर लॉक कर लेंगे और लाश्ट में इसको बंद कर दें तो धन्य बाद आपने पूरा वीडियो देखें